तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि आखिर G20 आखिर होता क्या है। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं डिस्कस करूँ कि आखिर G20 आखिर होता क्या है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि G20 यानी ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, यह एक इंटरनेशनल फोरम है जिसमें दुनिया के 20 सबसे बड़े और इम्पोर्टेंट देशों के लीडर्स मिलते हैं। इसमें इकोनॉमिक कोऑपरेशन और ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के बारे में डिस्कशन की जाती है। G20 में प्रमुख देश जैसे कि United States, China, India, Japan, Germany, Russia etcetera इसमें देश आते हैं। इस फोरम में विशेष रूप से ग्लोबल इकोनॉमिक चैलेंजेस, फाइनेंस और डेवलपमेंट के विषय में बातचीत की जाती है। यह देश आपस में मिलकर ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करने का प्रयास करते हैं। G20 का प्रथम उद्देश्य ग्लोबल इकोनॉमिक गवर्नेंस और इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम को सुधारने का है। इसमें जो देश होते हैं वह आपस में कंसल्टेशंस करते हैं और समर्थन देते हैं ताकि वो सार्थक पॉलिसीज बनाकर ग्लोबल इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को सुधार सकें। यह फोरम वर्ल्ड इकोनॉमी की डायरेक्शन और पॉलिसीज को प्रभावित करता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे मैंने डिस्कस किया है कि आखिर G20 आखिर होता क्या है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।